अब कॉंग्रेस ने सत्ता भूख के लिए सत्ता हत्याने के लिए एक नई भाशा बोलना शुरू किया है नई बाते बोलना शुरू किया है आजकल क्या कह रहे हैं जितनी आबादी उतना हक मैं जर अब पूछना चाहता हूं कि जिनों ने उनको वाके लिख करके दिया है उसने सोचा है क्या जब तुम कह रहे हो तो कॉंग्रेस की मुलभूत नित्यों पर ही सवाल करा कर रहे हो जब आप कहते हो जितनी आबादी उतना हक इसका मटलब यह हुआ कि अब कॉंग्रेस गोषना करें क्या आप अल्प संखेकों के विरोधी है क्या कॉंग्रेस पस्ट करें आप दक्षिन भारत के विरोधी है क्या मैं सिद्ध करता हूं उनकी ये नई सोच दक्षिन भारत के साथ गोरहन्याय करने वाली सोच है ये नई सोच माइनोरिटी के पीट में भी चुरा भूंकने वाली सोच है आजकल देश में अगले डी लिमिटेशन की चर्चा हो रही है आपको मालूमन है 25 साल के बाद पार्लामेंट की सीटे कितनी होगी कौन सी क्या होगी इसका निर्णय जुडिशरी करती है और उसके कारण जहां जनसंग्या कम है उसकी सीटे कम हो जाती है जहां जनसंग्या जादा है उनकी सीटे बढ़ जाती है अब हमारे दक्षिन भारत के सभी रोजजन है जनसंग्या बृद्धी को रोकने में बहुत बड़ी देश की मदद की है अब कॉंग्रेस का नारा ऐस कि जिसकी जितनी आबादी उतना उसका हाग इसका मटलब आप कॉंग्रेस दक्षिन भारत के संख्या कम करने का नाटक करने जा रही है खेल खेलने जा रही है क्या दक्षिन भारत इसको स्विकार करेगा क्या दक्षिन भारत कॉंग्रेस की चाल को स्विकार करेगा या दक्षिन भारत कॉंग्रेस को माप करेगा इसी विपसे पर मैं कॉंग्रेज के नेताओं को साप करता हूँ देश को मुरख मत बनाओ स्पस्ट करो क्या कारण है दक्षिन भारत के राज्यों को अन्याय करने के खेल खेले जा रहे हैं और इंडी गड़ बंदन के दूसरे दलों से भी मैं कहूंगा हिम्मत है तो जड़ा कॉंग्रेज से पूछिए कि वो किस रास्ते पर जा रही है मैं दूसरा सवाल पूछता हूँ जो कहते हैं जितनी आबादी उतना हक मैं कॉंग्रेज को सवाल पूछता हूँ साउट के अंदर खास करके तमिल नाडु में मंदिरों पर सरकार का हक है सरकार ने कबजा कर लिया है मंदिरों के संपत्ति को सरकारी मिली भगत में हरप किया जा रहा है मंदिरों को तो लूटा जा रहा है मंदिरों को तो कबजा किया गया है लेकिन माइनोरिटी के पूजास्थल को हाथ नहीं लगाते हैं सरकार के नियंत्रण में नहीं लेते हैं अब कॉंग्रेस ने जो नारा दिया है कॉंग्रेस ने कहा है कि जितनी आबादी उतना हग अगर यही आपका मंत्र है यही आपका सिद्दांध है तो क्या minority के जितने पूजा स्थल है उनको ये दक्षिण के आपके सारे साथी जबत करेंगे क्या उनका कबजा करेंगे क्या उनकी प्रोपर्टी को लोगों के काम में लाएंगे क्या नहीं लाएंगे मैं दूसरे सवाल पूसता हूं कॉंग्रेस को ये जो नारा देते हैं तो क्या कॉंग्रेस और उसके साथ ही खास करके तमिल नाडू क्या वो वहाँ हिंदू मंदिरों को जो कबजा किया जा रहा है हस्तफे किया जा रहा है दक्षिन के दिक्तम राज्यों में ही खेल चला है जब आप कहते हैं जितनी आबादी उतना हग तो क्या ये हग हिंदूओं को आप वापिस देंगे क्या जबाब दीजिए ये जूठी बातें मत करिए लोगों को प्रमिस करने का खेल खेलना बंद कर दीजिए कॉंग्रेस को इंडी अलाइंस को इस बारे में भी अपना स्टेंड साप करना चाहिए कॉंग्रेस के साथी जो तमिल लाडु में राज करते हैं जो केरल में राज करते हैं जो तिलंगना में राज करते हैं जो करनाटका में राज करते हैं ये सारे साथियों को कॉंग्रेस से ब्याद जबाब देना पड़ेगा साथियों आज देश में सबसे बड़ी जरुरत मन सबसे बड़ी जरुरत मन जिनको डगर डगर पर मदद की जरुरत है वो कौन है हमारे देश के गरीब परिवार है अगर आज इस देश की सबसे बड़ी कोई जाती है तो वो जाती गरीब है और इन गरीबों की सबसे बड़ी जाती उनकी सेवा उनका कल्यान उनकी प्रगति यही सच्चा सामाजी की न्याय है हमारी सरकार ने पिछले नौ सालों से गरीब कल्यान के लिए दिन रात मेहनत किये हैं और इसके पननाम भी सामने आ रहे हैं नीती आयो की रिपोर्ट कहती है कि पांच वर्ष में साड़े तेरा करोड लोगों को गरीबी से बाहर लेने का पवित्र काम हमने किया है और इसलिए मेरे लिए तो जाती अगर कोई है डेश की सबसे बढ़ी जाती कोई है तो गरीब है और अगर गरीब को गरीबी से बाहर निकालेंगे ना तो यह देश सम्रुद्ध होने से कोई रोक नहीं पाएगा और यही यही मोदी का सपना है यही मोदी की गारंटी है यही मोदी का संकल्प है और यही मोदी की साधना है यही मोदी की तपस्या है और मैं अन्य सभी राजनितिक दलों से भी आज आवान करता हूँ, हाँ जोड़ करके मैं देश के रजीब सभी राजनितिक देता हूँ को, सभी दल के मुख्यों को, सभी पोलिटिकल पार्टियों को कहता हूँ, आएए, आज आज आजी के 75 साल हो गए, आएए, गरीबों के कल्यान पर वीचार करें गड़ीबौ की बलाई के लिए विचार करें गड़ीबौ की बलाई के लिए योद दराये है कि गड़ीमौ के उत्थान के लिए काम करें